हेलो गाइज, नमस्कार, मैं पुण्य प्रताप सेन स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel PS mind Masti पर। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं दो महत्वपूर्ण डिसीज के ऊपर, जो है ब्लू बेबी सिंड्रोम और क्लीनफेल्टर सेण्ड्रोम। दोस्तों अधिकतर एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, इसलिए हम इसको डिस्कस कर लेते हैं और एक मस्त ट्रिक के साथ डिस्कस करेंगे जिससे आपको कभी यह नहीं भूल पाएंगी, ठीक है ना। तो दोस्तों आइए इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। हाँ दोस्तों, यदि आप चैनल में नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको इसी प्रकार की अमेजिंग वीडियो लगातार मिलती रहे, ठीक है दोस्तों। तो मस्त ट्रैक के साथ पढ़ेंगे, तो आइए जुड़ जाइए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए दोस्तों करते हैं डिस्कस, ठीक है दोस्तों। पहले देखते हैं ब्लू बेबी सिंड्रोम। ब्लू बेबी सिंड्रोम में दोस्तों आपको एक ट्रैक याद रखना है, बच्चे नाई को देखकर नीला पड़ जाते हैं। आपने अक्सर देखा होगा दोस्तों कि जो छोटे बच्चे होते हैं नाई के यहाँ बाल कटवाने के लिए जाते हैं तो क्या हो जाते हैं, नीले पड़ जाते हैं, मतलब कि रोने चिल्लाने लगते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसी से हमारा काम हो जाता है ब्लू बेबी सिंड्रोम का, ठीक है दोस्तों। बच्चे, बच्चे से मतलब हो गया ब्लू बेबी सिंड्रोम, ठीक है दोस्तों। इसके बाद नाई, नाई से क्या हो जाएगा, नाइट्रेट, क्या, नाइट्रेट। तो दोस्तों नाइट्रेट की अधिकता के कारण क्या होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, ठीक है ना। नीला बढ़ जाते हैं, अर्थात इसका नीला हो जाना क्या है, लक्षण है, नीला हो जाना, नीले पड़ जाते हैं तो क्या हो जाता है, नीला पड़ जाता है लोग, मतलब से नाइट्रेट की अधिकता से जो बच्चे होते हैं वो कैसे पड़ जाते हैं, नीले पड़ जाते हैं। तो इसी ट्रैक से ब्लू बेबी सिंड्रोम हमारा खत्म हो जाता है दोस्तों। कुछ और याद रखना है इसमें, इसमें क्या होता है कि नाइट्रेट की अधिकता होती है। जब नाइट्रेट की अधिकता हो जाती है तो दोस्तों इसमें क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी आती है। क्या आती है, ऑक्सीजन की कमी, ठीक है दोस्तों। तो ये था ब्लू बेबी सिंड्रोम, ठीक है दोस्तों। नाइट्रेट की अधिकता के कारण होता है, ऑक्सीजन की कमी होती है और बच्चे कैसे पड़ जाते हैं, तो नीले पड़ जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ब्लू बेबी सिंड्रोम समझ में आ गया होगा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं दोस्तों, ये अक्सर पूछ लिए जाते हैं क्लीनफेल्टर सेण्ड्रोम, क्लीनफेल्टर सेण्ड्रोम, ठीक है दोस्तों। इसमें आपको क्या करना है कि ये अनुवांशिकता से संबंधित रोग है दोस्तों। इसमें क्या होता है कि जो गुणसूत्र कितने होते हैं पुरुष और मादा में, तो होते हैं 46। लेकिन दोस्तों इसमें क्या होता है, एक गुणसूत्र बढ़ जाता है, ठीक है ना, मतलब सैंतालीस हो जाते हैं। तो इससे क्या बनता है, ट्रांसजेंडर, अर्थात मतलब कि जो पुरुष होता है उसमें कुछ महिलाओं के लक्षण देखने लगते हैं, ठीक है ना। इसे अपन किन्नर के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से, किन्नर, किन्नर के नाम से, ठीक है दोस्तों। मतलब पुरुषों में स्त्रियों के लक्षण दिखाई देने लगते हैं, जिसे अपन ट्रांसजेंडर के नाम से जानते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसमें क्या हो जाता है कि एक गुणसूत्र की अधिकता हो जाती है, अर्थात चवालीस प्लस एक्स, चवालीस प्लस एक्स एक्स वाई, अर्थात कि ये सैंतालीस हो जाते हैं, ठीक है ना। चवालीस का जोड़ा होता है और एक एक्स वाई होता है और एक, एक और गुणसूत्र एक्स आ जाता है। दोस्तों याद रखना कि इसमें प्रभावित कौन होता है, तो पुरुष प्रभावित होता है। कौन प्रभावित होता है, पुरुष, ठीक है।
इसके बाद इसमें क्या हो जाता है दोस्तों, नपुंसकता का गुण आता है, मतलब इसमें जब यह रोग होता है तो क्या होता है, नपुंसकता पाई जाती है, नपुंसकता, ठीक है, किसमें, क्लीनफेल्टर सेंड्रम में, ठीक है दोस्तों। तो यह था क्लीनफेल्टर सेंड्रम जो मैंने आपको समझाया। उम्मीद करता हूं कि आपको ब्लू बेबी, ब्लू बेबी सिंड्रोम और क्लीनफेल्टर सेण्ड्रोम आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों वीडियो देखकर कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में रिस्पॉन्स जरूर रखें, ताकि मैं इसी प्रकार की अमेजिंग वीडियो आपको और ला सकूं, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।